आप सब को प्यार भरा नमस्कार, राइजिंग भारत और चो कि मंच पर ऐसे शक्स हैं या ऐसे नेता हैं जो राजनीती कम करते हैं और काम ज्यादा करते हैं आप इनसे जितनी चाहे काम की बाते कर लिजे जैसे ही राजनीती की बात करेंगे ये 911 हो जाएगे तो इसलिए अगर इनको इस स्टेशन पर रखना है तो काम की सारी बाते और यही काम है जो राइजिंग भारत को उस जैनित तक लेकर जाने वाला है मंत्री जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका दर्शकों को बस बता दूं मैं कि आप 49 वे रेल मंत्री हैं पच्पन्वे संचार मंत्री हैं और दूसरे एलेक्ट्रोनिक्स और सूचना मंत्री हैं बहुत भार है कंदे पर आपके देखिए जिस तरह से प्रदाण मंत्री शी नरेंदर मोधी जी देश के लिए दिन रात महनत कर रहें अपना एक एक पल एक एक शन देश के लिए समर्पित कर रहें तो हमारे जैसे कई करताओं को लग जाना चीये पूरी तरह से जोटे जाना चीये अश्वनियल cwe जब 2047 की हम बात करते हैं, हम उस भारत की बात करते हैं, जो विक्सित हो चुका है, तो इमारी से अपने दिल पर हाथ रख कर बताईए, एक रेल मंतरी अपने रेलवे नेटवर्क को उस वक्त कैसे पाता है, उस वक्त की ट्रेन, हिंदुस्तान की जनता कैसे देख सकती है, दे की लगेसी और 25 वर्ष का प्लान, ये भारती जनता पार्टी का एक सपस्ट जनता के सामने, भारत की जनता के सामने, एक सपस्ट मेसेज है, इस 10 वर्ष की लगेसी में आप देखो, रेलवे में, प्राक्टिकली करीब-करीब बहुत सारे राजजी 100 परसेंट हुआ, सांट वर्ष में 20 हजार, दस वर्ष में 40 हजार, करीब-करीब आपके 30,000 किलोमितर नए रेलवे ट्रैक्ट बने, याने जर्मनी का जितना रेलवे नेटवर्क है, उतना रेलवे नेटवर्क भारत के रेलवे नेटवर्क में जुड़ा, प्छले साल 5000 किलोमिटर तोटली नए जनरेशन की वंदे भारत ट्रेंस आई, नमो बारत ट्रेन आई, आज वंदे भारत ट्रेंस में हमारी जो मिडल क्लासेज है और एस्पिरेशनल यूथ है, उनको एक ऐसा अनुबह मिल रहा है जो दुनिया के बेस्ट से बेस्ट रेल्वे सिस्टम में मिलता, नमो बारत बनाने के लिए जो फाउंडेशनल एलिमेंट्स है, जो फाउंडेशन बनानी है, नीव बनानी है, वो नीव बनी है, अगले पांच वर्षों में इस नीव को और मजबूत करेंगे। गाड़ी के एक्स्टेंशन या नई गाड़ी के अनॉंसमेंट पे ध्यान देते थे, पठ्रियों की केपैसिटी है कि नी उसकी कोई चिंता नहीं होती थी, इस तरह से रेल्वे का प्रसाशन चला रहे थे, ततकाली तब के रेल्वे मंत्री और तब की सरकारें, जिसमें रे मोदी जी ने अपने प्राइमरी फोकस में लेके आए रेलवे के बजट को मर्ज किया जनरल बजट में जहां मात्र 15,000 क्रोड के आसपास मिलते थे जनरल बजट से बारती रेलवे को आज 2,52,000 क्रोड रुपे का रेलवे का बजट सपोर्ट मिलता है काम फंडिंग बड़ी, काम बड़ा, कई तरी के रिफॉर्म्स हुए, बहुत सारे करीब-करीब 38 ऐसे मेजर स्ट्रॉक्चरल रिफॉर्म्स हुए, जिसके कारण आज रेलवे एक ऐसी परिस्तितियों में आई है कि अब अच्छी एक फांडेशन बन गई 10 वर्षों में, आने रेलवे एक अलग नया सुरूप देखेगी. साल भर में यह जो 700 करोड का आकड़ा है, रियात्रियों का सफर करने का, वो हजार बारा सो या तेरा सो तक पहुता है. ट्रेन में आपको बिना पट्री के गाड़ी नहीं चला सकते हैं. रोड कैसी भी हो, कंडिशन कैसी भी हो, एक बार के लिए गाड़ी चल जाती है. इसलिए बहुत ज़रूरी है कि रेल्वे नेट्वर्क में ज्यादा से ज्यादा के पैसिटी बढ़ाने के लिए जितने भी टेक्नॉलोजीज हैं, रेल्वे के नई पत्रियां बिचाना, आपके कंप्लीट रेल्वे के जो कंट्रोल सिस्टम है, जिसको सेंट्रलाइज ट्र सेंट्रोल CTC कहते हैं, उस टेक्नॉलोजी पर जाना, आपकी ट्रेंस की एक्सिलरेशन डेसलिरेशन जो मतलब पिक अप और ब्रेक लगाने के बाद में रुकने की टाइम, उसको कम करना, टू इंटी रॉनिफाइव के बहुत मैसिव टेक्निकल वर्क है, उस पूरे टेक्न करोड पैसेंजर्स को हर साल कैरी करनी की कैपैसिटी हो जाएगी, आज हम करीब-करीब 700 करोड पैसेंजर्स को कैरी करते हैं साल में, रेलवे देश का अगर पूरा नेटवर्क देखो, ट्रांस्पोरेशन की एकनॉमिक्स देखो, तो ट्रांस्पोरेशन में करीब 700 करोड र तक एक हजार करोड हो का इन सालों में ऐसा क्या हुआ है कि आपने इतनी तेजी से यह सारी ट्रेने जाए नमो भारत हो चाहे वो वंदे भारत हो यह सिर्फ विल है या कुछ और भी चीजे थी जिसने इन एडिशन आपके स्काम को फास्ट्रैक पढ़ा दिया तीन चीजे एक वहुँ और स्कुझाटिरं पोड को कस टेकनालोजी लानी वहुट स्ट्रॉंग focus बुलिटिशाई साईज करने में डेल्वे को मिलेभ का फोकस डेलिवेक이고 hop कि और बीक्रीशन एक तरीके से काम कर्णे की पद्दति बशी दूसरा funding increase की मोदी जिन है तीसरा पी आडिउसाँ कि चाहिए किने भी कठीन फैसल्य लेने हो वैसले लो और फैसले लेकर जैसे फॉर इए एक नया डिल्वे की मेंटेनिस की पद्दाविकार मैं रेले हुआ है पहले क्या होता था कि जिस दिन मेंटेनिस करना ए मानलो पट्री ये पट्री पे डेली का डेली मेंटेनेंस करना पड़ता है तो जिस दिन आपको मेंटेनेंस का काम करना है उसी दिन सारे कॉंट्रेक्टर्स, मशीन, स्पेर, माटेरियल, सब लेबर सब आते थे तो सुबे से शाम तक मानलो बेट करते थे चार या पांच बेज तक मानलो परमिशन मिलती थी कभी परमिशन नहीं भी मिलती थी वापस चले जाते थे यह एक ऐसी पद्दती जो साथ सतर वर्ष तक चली अब आज रिल्वे में हर शुकरवार को अगले 26 हफते का next 26 weeks का detailed plan बनाते next 26 weeks मतलब जैसे जपान में मेंटेनेंस की पद्दती है या जमनी में या जो डेवलप कंट्रीज है विक्सित या भर फ्राइडे करते हैं वैसी की वैसी advanced planning अपना railway भी कर रहा है तो यह सब कठीन फैसले होते हैं इसमें आपको पूरे organization को एक साथ आदत बदलने की आदत डालनी पड़ती है एक नए तरीके से काम करने की मतलब प्रैक्टिस में आना पड़ता है तो यह असान काम नी होता है इसमें बहुत महनत और continuous communication with the top to bottom most layer आज आप किसी supervisor के पास जा के बात करो अगर और मैं आप में से निविदन करूँगा जो भी pathway inspector हो, section supervisor हो, इनसे बात करे इतने खुश है, इतने खुश है कि आज उनको maintenance के लिए जो time चाहिए होता वो मिलता है maintenance के लिए resources चाहिए हो मिलता है और आप वास्ता में जाके मिलों, मैं तो कम से कम लो लेवल पे, ग्राउंड लेवल पे officials के साथ, जो कि group B officers भी नहीं है, group C में जो काम करते हैं करमचारी, उनके साथ बहुत interact करता हूँ और उनसे बहुत input लेता हूँ बहुत feedback भी लेता हूँ इतने खुश है इस बात से कि रेलवे का एक तरीके से जिस तरीके से चलनी चाहिए एक टेक्निकल और गिनाजेशन वैसे मोदी जी ने दस वर्षव में रेलवे को उस टेक्निकल स्टेज पर लेके आ गए अश्वनी जी दुरगटना को लेकर मैं आपसे डीटेल में तोड़ी चर्चा करना चाहूंगी especially कम होई हैं दुरगटना है accidents कम होएं लेकिन जो होते हैं वो आपने भी देखे हैं आप कितने दिनों तक वहां पर रहे थे आपकी आँखों में लोगों ने आसू देखे हैं वहीं उस जमीन पर पॉलिटिक्स भी देखी है कवच को लेकर विपक्ष ने बहुत हमला सादा क्या आपने कहा था है कि ऐसी टेक्नोलोजी ऐसा सिस्टम है कि इससे हिंदुस्तान को कोई नुकसान नहीं होगा लेकिन जब हुआ तो उसने सब को जक्मी कर दिया देखो कवच एक टेक्नोलोजी की क्लास है जिसको कहते है आटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन एटीप टेक्नोलोजी एटीप टेक्नोलोजी दुनिया भर के बड़े रेल्वे सिस्टम्स में 1980 के दशच में चालू हुई 1990 के दशच में काफी बड़ी मात्रा में लगी और 2000 के दशच में करीब करीब दुनिया के सारे बड़े रेल्वे नेटवर्क्स में fully ATP आ गया तब कि सरकारे क्या करती थी, क्या उन सरकारों की जिम्मेदारी नहीं थी कि ATP लेके आए, क्या उनकी ये जिम्मेदारी नहीं बनती थी कि safety पर investment करें, safety के लिए जो नए technology चीए वो लेके आए, कुछ नहीं किया उन्होंने 2016 में पहली बार भारत में ATP टेक्नोलोजी को मान्यता दी मोदीजी ने, 2016 में, 2016 मनलब सोचो देश ने 1980 से लेके 2014 तक का पिरियड एक तरीके से उस पिरियड में पुरा देश कवर हो जाना चाहिए था ATP टेक्नोलोजी से 2016 में मान्यता दी, 2019 तक उसके पूरे सर्टिफिकेशन मिले, 2020 और 2021 में कोविट के करन दिक्कत आई, लेकिन उसके बावजूद भी और उसके बाद में बहुत तेजी से इस पे काम चला, अब करीब और कवच भी एक कोई ऐसा नहीं कि एक डिवाईस है जो लगा दिया ट्रेन पे और होगी ऐसा नहीं है, कवच पूरा एक सिस्टम है भई, आपको पूरा पूरा रिल्वे ट्रैक के साथ में ऑप्टिकल फाइबर केबल लगाना पड़ता है, जैसे एर टेल या जीओ या बीसनल का नेटवर्क होता है, वैसे हर साथ या आठ किलोमेटर पे आपको टेल टेलेकॉम टावर लगाने पड़ते हैं, उन टेलेकॉम टावर के ऊपर टेलेकॉम के डिवाइस लगते हैं, फिर ट्रैन के ऊपर डिवाइस लगता है, सिग्नलिंग सिस्टम के साथ पूरा इंट्रैक्शन, इंटिक्रेशन करना पड़ता है, हर स्टेशन पे डेटा सेंटर बनता है, complete data center बनता है इसका, और फिर station के data center से पीछे, complete centralized train control का data center it's very very complex technology मतलब, दुनिया भर के देशों में 20 से 25 साल लगे छोटे छोटे नेटवर्क, 8000, 10,000 20,000 किलोमेटर के नेटवर्क अपना 50,000, अभी 70,000, 75,000 किलोमेटर का नेटवर्क है तो लेकिन इतनी तेजी से इसमें काम चल रहा है नए ने जो manufacturers जूड रहे हैं, नए designers जूड रहे हैं, कई तरह के innovations कर रहे हैं जिसमें की, जो station की design करनी है उस design को automate किया जा सके मतलब ये एक ऐसी commitment है जो commitment मोदी जी ने सपश्ट तोर से देश में railway को safe बनाने के लिए की है, एक लाग सित्यासी हजार क्रोड का investment किया है दस फर्षों में, अगर आप उसको compare करें तो धाई गुना जादा है उससे पिछले चार से चौदा में जितना investment था safety पे उससे धाई गुना जादा है, और उसका रिजर्ट भी दिख रहा है, वो रिजर्ट भी दिख रहा है, वो रिजर्ट भी अगर बीच में, लेकिन आगे और भी ज्यादा प्रयास करके 100% सेफटी की तरफ बढ़ेंगे एक कमिट्मेंट बुलिट ट्रेन को लेकर भी है अश्विनी वैशनर जी, जब इतना गड़ा है, जिसको आप भढ़ने का पूरा प्रयास कर रहे हैं ऐसे में कई लोग ये कहते हैं कि क्या बुलिट ट्रेन के इस देश को आवशकता है, आप उन्हें क्या कहेंगे बुलिट ट्रेन एक ट्रांस्पोटेशन का मीन्स के साब से मत समझे आप इसको बुलिट ट्रेन को अगर आप देखोगे, बुलिट ट्रेन आपके जिस पाथ पे चलती है, उस पाथ के सारे शहरों की एकॉनमी को एक साथ जोड़ देती है, मैं इसका उधारन बहुत अच्छा आपको दूँगा, जैपान का, पहली बुलिट ट्रेन आइंटीन सिक्स्टी नाइन में जब चलनी चाल हुई, टोक्यो, नागोया, कोबे, क्योटो और उसाका, यह सारे के सारी एकॉनमी मिलके एक एकॉनमी बन जाती है, साड़े 500 किलोमेटर के आसपास का डिस्टेंस आप ढाई से तीन गंटे में कवर करते हो, यहने आप अगर क्योटो में काम कर रह रहे हो, उसाका में जाके काम किया आपने, और शाम को वापिस क्योटो में अपने बच्चों के पा मुंबई, ठाने, वापी, सूरत, बड़ोदा, आनंध और एम्नबाद, यह सारी एकॉनमी एक सिंगल एकॉनमिक जोन बन जाएगा, आप सुबह बड़ोदा में नाश्ता करोगे, एक गंटे के अंदर अंदर मुंबई में पहुँचे, दिन बर अपना काम किया, शाम को पक आज देखो ना आप, आज आप देखो 200, मैं डेली काउंट करना भी भूल जाता हूं, पिछला शेह दस तिन, बारा दिन पहले रिव्यू किया था, 214 किलोमेटर अल्रेडी बन चुकी है, कम्प्लीट, ट्रैक्स लग रहे है, उपर ओवरेड इलेक्रिकल का सिस्टम लग र पांसो किलोमेटर का, अपने यहां आठ देस वर्षों के अंदर अंदर यह प्रोजेक्ट कम्प्लीट होगा, दोजार चबीस में पहली सूरत से बिली मुरा वाले सेक्शन में ट्रेन चलेगी, आप देखोगे, और वर्ल्ड क्लास है, आपसलूटली वर्ल्ड क्लास है, अप उनको कोई नंबर दिना चाहेंगे तस में से पांच में से, आप लोग का काम है भई है, हमारा काम नहीं है, अब है तो मैनत करनी है, मैनत करते जाना है, डिजिटल इंडिया की तरफ में आ रही हूं, प्रदानमंट्री नरेंज होधी का ड्रीम प्रोजेक्ट है, और उ आप कहा रहे हैं कि बहुत जल हिंदुस्तान को पहला समी कंड़क्टर मिल जाएगा, ये दो सवाल है, मैं संशेप में चाहूंगी, अब तक क्यों नहीं हो पाया, आज हो रहा है, तो ऐसा आपने क्या कर दिया, दिसंबर 2024 में पहली मेड इंडिया चिप मार्केट में आ जा नीती और सही आपका fundamental conviction नहीं होता तब तक नहीं हो पाता, मोदी जी का इतना strong conviction है कि हमें विकिसित भारत को जब बनाना है, उसके foundation में क्या-क्या लगेगा, उसके foundation में बहुत एक important है, electronics manufacturing, चाहे electronics manufacturing in the sense कि आप जो गर में टीवी देखते हो, फ्रिज देखते हो, उसको देख हो, हर चीज में semiconductor लगता है, लो कुल मिलाकर कोई भी चीज जो on या off हो रही है, उसमें semiconductor लगता है, यह मैं बहुत मतलब आपको जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, जैसा commitment मोदी जी ने दिखाया, और मैं आपको परसनल इसमें एक्जाम्पल्स दे सकता हूं, हम लोग semiconductor discussion के लिए, जब आधे घंटे का या 45 मिनट का टाइम प्रदान मंतरी जी का मांगते थे, मैं आज सब पब्लिक के सामने कह रहा हूं, कहना नीचीए, लेकिन PM साब ने साड़े साड़े तीन घंटे तक time दिया, हम 45 मिनट टाइम मांगते थे, वो तीन घंटे तक time द करते थे, जो भी concerned विभाग है, सरकार का काम करने के तरीके में बहुत सारे विभाग जुड़ते हैं, हर डिपार्टमेंट को personally बुला के साथ बैठते थे, और PM साब कहते थे कि हमको semiconductor में successful होना है, देश को semiconductor में successful होना है, ऐसा commitment इंपॉसिबल है किसी दूसरे प्रदान मंतरी आप बोल रहे हैं कि इंपॉसिबल कमिट्मेंट सरकार की तरफ से, प्रदान मंतरी नरेन रमोधी की तरफ से दिख रहा है, लेकिन विपक्ष, आसकर पीच दम्रम साब, ये कह रहे हैं, ये jobless growth है, वो ये कह रहे हैं कि जो कामकाजी संख्या है, वो 50 फीसद से भी कम है, और पीच दम्रम साब को एक challenge पहुचा ही है, EPFO, Employee Provident Fund Organization, ये एक organization है, जिसमें जो भी व्यक्ती काम पे जाता है, उसका एक registration होता है, उसकी salary में से deduction होता है, और organization की तरफ से एक deduction होता है, absolutely, ऐसा data है, जिस data को कहीं पर भी हर जगे सुईकारेता मिलती है, EPFO के data के हिसाब से, जो नए लोग जॉब में जुड़े, minus, जो लोग जॉब से निकले, plus जो लोग जॉब में वापिस आए, कहीं एक बार निकल गए होंगे, वापिस आए, इसका जो net number है, वो total job opportunity बनी, ये तो सीधी गणीत है, simple सी गणीत है, वो total job opportunities, 6,000,000 per month थी, कुछी वर्षों पहले, आज वही, on average, 12,000,000 per month है, 12,000,000 per month का मतलब साल के हुए, एक करोड़ चुमालिस लाग, 12 बिन टूट वन फॉर्टिफोर, एक करोड़ चुमालिस लाग साल की जॉब ऑपरचुनिटीज क्रेट हो लिए, आप चिदमरम साब को पूछिए कि क्या ये आकड़ा जोट है या ये सच है, ये डेटा है, इस डेटा को कई बड़े मैं उबीद करते हूं कि आपका जो ये चालेंज, ये चालेंज जो है, चिदमरम साब एक्सेप्ट करेंगे और जरूर आपकी ये चालेंज हम उन तक पहुचाएंगे, विपक्ष का एक और आरूप है, वो ये कहते हैं कि आप कहते हैं कि हम मैनिफेक्ट्रिंग हब बन चुके लेकिन आपको इमनिफेक्ट्रिंग नहीं करते हैं, आपके नाम उसको ये दे रिया है, देखो, जिन सक्ष की बात आप कर रहे हैं, ये चलो मैं जनरल में किसी सक्ष का नाम क्यों लो, जब तक आप ने लोगे, तो, देखो, किसी भी देश में कोई भी इंडस्ट्री जब चालू होती है, चाहिए, आप एग्जामपल ले लो, कार इंडस्ट्री का, आज से उनिस सो असी के आसपास, जब कार इंडस्ट्री चालू ही, सबसे पहले क्या आया, कार की CKD बनके आई, जो कंप्लेटली नॉक डाउन यूनिट उसके बाद में क्या आया, SKD, सेमी नॉक उसके बाद में क्या आया, की Export होने चालू है, एक साइकल है, हर इंडस्ट्री की एक Life Cycle होती है, अगर यही Life Cycle Congress की सरकार है, अगर एगर 1970 में करने लग जाती, तो आज धेश की कहां पर परिस्तितिया होती, कॉंग्रेस ने पहले चार दशक भारत के वेस्ट किये चार डिकेट भारत के लॉस्ट डिकेट बने क्योंकि कॉंग्रेस की ऐसी पॉलिसी थी जिसमें मैनुफैक्ट्रिंग को एकदम गला घोट के रखा गया ऐसा कानूनों का मकड जाल बना के रखा दिया जिसमें की कोई इंसान मैनुफेक्ट्टिरिंग कर न सके बस बनलब ऐसी परिस्तितिय थी उनिस सो नबे से पहले तक तो कि अगर आप अपनी कार की डिजाइन का हैंडल का डिजाइन चेंज करना चाहोगे तो आपको बारत सरकार के किसी अधिकारी के पास आके परमिशन लेन आज आपन ऐसी परिस्तितियों में हैं जिसमें मैनुफेक्ट्रिंग हब बनने के लिए जो फाउंडेशन चाहिए वो फाउंडेशन लेडाउन हो गई है अगले पांच वर्शों में आप देखो कि देखो मैं आपको एग्जामपल्स देता हूं नंबस देता हूं नंबस मैनुफेक्ट्रिंग प्राक्टिकली नेगलिजिबल नंबर था आज कितना है फिछले साल का डेटा है एक सो पांच बिलियन डॉलर और कम से कम डबल डिजिट में ग्रोथ हो री इसकी डिफेंस मैनुफेक्ट्रिंग कुछ भी नहीं थी आज 2 बिलियन डॉलर का एक्सपोर हो रहा है अमेरिका युए युएस यूरॉप सब जगे एक्सपोर्ट हो रहा है क्या बात करते हैं वही कॉंग्रेस के लोग जो अपनी इतने वर्षों तक जिन्हों ने अपनी गलतियों को आज जवाब देनी पा रहे हैं और हम लोग मैनत कर रहे हैं जनता देख रही है प मतलब सरकार ही अगर चेक करने लग गई तो कैसे चड़ेगा आपके काम को सिटिजन अच्छा बताओ एक बाताओ एक बाताओ CNN TV18 पे कुछ छपता है उसकी जानकारी लेनी हो तो किससे पूछोगे CNN TV18 से पूछोगे और नी पूछोगे बरबर है ना आपके और्गनाज़ेशन की जानकारी किस से पूछेंगे आपसे पूछेंगे ना भारत सरकार की कोई भी न्यूज किसी भी स्कीम उसके बारे में पूछना तो किसको पूछोगे अगर आपका ग्रह मंत्राले से काम है ग्रह मंत्राले से पूछोगे हेल्थ मिनिस्ट्री से काम है हेल्थ मिनिस्ट्री से पूछोगे अगर आप कहोगे कि नहीं यह पावर मिनिस्ट्री से संब्धित प्रशन है पावर मिनिस्ट्री से पूछोगे इतनी basic common sense की बात है भई जो राज्य सरकार से वो राज्य सरकार से पूछोगे, किसी private organization उससे private organization से पूछोगे और वो सवाल आपको ना पसंदा आए तो? बात सवाल की नहीं है, बात fact की है, fact और opinion में difference है और वो facts अगर सरकार को ना पसंदा आए तो आप verify कर सकते हो ना? अबसलिटली सही फैसला है और एक तम correct फैसला है, democratic फैसला है, constitutional फैसला है बहुत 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 शुक्रिया, ऐश्वनी वैशनव जी हमारे सारे सवालों का जवाब देने के लिए अबसली बहुत से सवाल थे और लेकिन ये अश्वनी वैशनव जी जो बता रहे थे अब तक क्या कामकाज हुआ है और किस गती से इनकी विक्सित भारत की ट्रेन लगातार आगे बढ़ रही ही, बहुत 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 शुक्रिया सवाब हुई जास्टेम्स अजारो एप्टॉस जालों जो नहीं है बेल्स भोल से इसेश्मारी श जैसलै प्टार्जिश कर दूर को एप ख mulब अधूरों इंट जारो आन्रीटिट जालोंस अजेश्टों जारोंग जालोंग घर प्रक कर एंट अजा सरव इंटेश्न आपनार।ोंग that are sweeping India. Ladies and gentlemen, Jaipur is now within a near short distance from Delhi. Literally, you can drive into the Pink City from Delhi in less than three hours. Mumbai and Delhi are considerably close to each other as well. And in about a year's time, you should be able to drive between the national capital and the financial capital in 12 hours. Would you believe that? Soon, you will be able to drive from Delhi to Deradun in two and a half hours, Delhi to Amritsar in four hours, Delhi to Srinagar in eight hours. This, ladies and gentlemen, was unthinkable until not too long ago. Development indeed...